नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. दोस्तों, पिछले कुछ दिनों में एक चीज सोशल मीडिया पे ट्रेंड कर रहा है, चाहे वो आपका व्हाट्सएप फॉरवर्ड आ रहा हो या फेसबुक हो या ट्विटर हो, जहां पर भी आप हैं, कि चाइनीज माल जो है उसको आप छोड़िए और देसी खरीदिए। BoycottChineseProducts, ये बिल्कुल हर जगह ये हैशटैग ट्रेंड कर रहा है। और हो सकता है कि आप भी सोच रहे हैं चलिए मैं भी चाइनीज़ चीज़ें छोड़ देता हूँ, देसी माल खरीदूंगा। लेकिन एक चीज़ याद रखिए कि ऐसा आप करेंगे तो लगभग फैक्ट्री में बनी कोई भी चीज़ आप खरीद नहीं पाएंगे, क्योंकि दुनिया में हर एक चीज़ जो बनता है ज़्यादातर या तो चाइना में बनता है या उसका कोई भी पार्ट चाइना से बनकर आता है। इसलिए छोड़ना उतना आसान नहीं है, स्वदेशी करके आत्मनिर्भर करना अपने आप को उतना आसान नहीं है। अगर देश को मैन्युफैक्चरिंग यानी फैक्ट्री सेक्टर में आत्मनिर्भर होना है तो मोदी सरकार को बहुत कुछ बदलना पड़ेगा, बहुत सारे नीतियां बदलनी पड़ेगी, अर्थव्यवस्था को अलग तरीके से देखना पड़ेगा। क्या-क्या करना पड़ेगा इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। अच्छा, आप सोचिए कि आप चाइनीज माल क्यों खरीदते हैं, ज़्यादातर लोग क्यों खरीदते हैं। इसका एक बड़ा कारण यह है क्योंकि ये माल सस्ते में मिलता है। और पहले जैसे हम कहते थे कि चाइना का माल मतलब एक साल चलेगा, आजकल वैसा भी नहीं है। जो हम सेलफोन खरीद रहे हैं या टीवी खरीद रहे हैं या दुकान से जो अलग ब्रांड का मिक्सी मिलता है, हेयर ड्रायर मिलता है, ये सब जो लोग खरीदते हैं, मिडिल क्लास के लोग खरीदते हैं, इस ये सब चलता है, उतनी जल्दी ख़राब भी होने का इसका चांस नहीं रहता। इसीलिए हम चाइनीज़ माल खरीदते हैं। मैं आपको एक कहानी बताता हूँ मेरे एक दोस्त की, और उनका एक बड़ा सा खिलौनों का होलसेल दुकान है पुरानी दिल्ली में। आ, मैंने एक बार उनको कहा कि मैं अपनी बच्चों को वहाँ पर ले जाऊँगा आपके दुकान में, देखना चाहते हैं वो कि खिलौने कितने होंगे। तो उन्होंने कहा भैया ये आपके बच्चों के लायक खिलौने नहीं है, ये तो छोटे शहरों में बेचे जाते हैं, जो लोअर मिडिल क्लास के लोग हैं या थोड़े से गरीब तबके के लोग हैं वो खरीदते हैं ये खिलौने। मैंने बोला अच्छा, ये तो इसका मतलब छोटे कारखानों में बनकर आते होंगे ये खिलौने। उन्होंने बोला एक चीज़ समझिए आप, ये सारे चाइना से बनकर आते हैं, इनका जो क्वालिटी होता है वो ऐसा होता है कि जो आप बड़े दुकान में मिलता है वैसा क्वालिटी आपको मिल जाएगा लगभग, लेकिन वो बहुत सस्ते अनब्रांडेड खिलौने होते हैं। उन्होंने मुझे एक और चीज़ कहा कि आ, मेरा भी अपना एक कारखाना था, पहले खिलौनों का कारखाना था, पुश्तैनी कारखाना था, आ, उनके पिताजी भी ये कारखाना चलाते थे। लेकिन क्या हुआ कि जब से चाइना का माल आने लगा जो खिलौना बनाने में उनकी लागत पड़ती थी ढाई सौ रुपये, वही आज सस्ते में सौ रुपए में वो बेच रहे हैं होलसेल ट्रेड में। यानी जिसका कॉस्ट, सिर्फ कॉस्ट, मतलब अगर वो एक पैसा भी प्रॉफिट नहीं करते, मेड इन इंडिया होता तो ढाई सौ रुपये और made in china है तो सौ रुपये। अब आप सोच लीजिए कौन सा वो बेच पाएंगे, कौन सा बेचकर उनका ट्रेड में यानी कि होलसेल बेचकर उनको मुनाफा होगा। अब आप देखिए, ये सिर्फ खिलौनों की बात नहीं है। आप गांव में चले जाइए, छोटे शहरों में चले जाइए, बैटरी से लेकर बल्ब, सेलफोन से लेकर सेलो टेप, सब कुछ चीन में बनकर आता है और वही बेचा जाता है, कुछ ब्रांड के साथ और कुछ बिना ब्रांड के। छोटे शहरों में क्या, आप बड़े शहरों में भी जो, जो गरीब इलाके होते हैं, जहाँ पे लोअर मिडिल क्लास के लोग रहते हैं, वहाँ पे संडे मार्केट होता है। वहाँ पर आप देख लीजिए जाकर, कोई भी चीज़ वहाँ पर आपको आधे दाम में, एक चौथाई दाम पर मिल जाएगा। मिक्सी मिल जाएगा, हेयर ड्रायर मिल जाएगा, जीन्स मिल जाएगा, शर्ट मिल जाएगा, यहाँ तक कि चूड़ियाँ और बिंदियाँ भी मिल जाएंगी जो made in china है। सिर्फ made in china नहीं, मेड इन बांग्लादेश भी मिलता है, मेड इन इंडोनेशिया भी मिलता है, मेड इन वियतनाम भी मिलता है। ये सब हमारे देश में बने ब्रांडेड कपड़ों से सस्ते होते हैं, क्योंकि हमारे देश में जो भी बनाया जाता है वो अमीर तबके के लिए बनाया जाता है, वहीं से मुनाफा आता है। ये क्यों होता है? क्यों हमारे देश में मास मार्केट यानी आम लोगों के लिए जो मार्केट है, इसके लिए चीज़ें क्यों नहीं बनती? इसका मैं एक उदाहरण आपको दे देता हूं। एक और मेरे जान पहचान वाले हैं जो मुझसे थोड़े बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, ये एट्टीज़ और नाइन्टीज़ के दशक में एक इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी में काम करते थे, भारतीय इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी में काम करते थे। वो भी चाहते थे, जैसे उस टाइम पे जापान का नाम बहुत होता था, धीरे धीरे चाइना आ रहा था, ताइवान वगैरह ये सब भी आ रहे थे, और वो भी चाहते थे कि भारत में ऐसा कंपनी बने जो बिल्कुल कटिंग एज लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वाले इलेक्ट्रॉनिक्स बनाए, टीवी बनाए, कलर टीवी बनाए, ये सब करे। लेकिन अब देखिए उन, हुआ, उनका हुआ क्या, फैक्ट्री लगाना वो चाहते थे, तो हर एक राज्य सरकार ने उनको न्योता दिया कि आप आइए हमारे यहाँ पे फैक्ट्री लगाइए, हम आपको फ्री में लैंड ले देंगे या सस्ते में लैंड दे देंगे, थोड़ी सब्सिडी भी दे देंगे। तो वो दिल्ली के पास एक छोटे शहर में गए, मैं राज्य का नाम नहीं बताऊंगा, लेकिन एक छोटे शहर में गए और वहाँ पे जो सरकारी बाबू थे उन्होंने कहा कि देखिए ये लैंड आपको हम दे रहे हैं, ये बिल्कुल बहुत बढ़िया लैंड है। तो वो मेरे जान पहचान के जो हैं शख्स, उन्होंने पूछा अच्छा यहाँ पे बिजली का क्या उपाय है, वो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कैसे होगा, क्योंकि आप जानते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स बनाना है तो इलेक्ट्रॉनिक जो मशीन बनते हैं, जो मशीन चलेंगे या जो भी काम भी करेगा वो बहुत सूक्ष्म काम होता है, उसमें इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई बिल्कुल स्टेबल होना पड़ता है। तो जवाब क्या है, जवाब आया कि बिल्कुल इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई, बिल्कुल आप अपना जनरेटर लगा लीजिए। अब उन्होंने पूछा कि अच्छा पानी का सप्लाई क्या है, फैक्ट्री लगेगा, यहाँ पे लोग काम करेंगे, हम लोगों को यहाँ पे लोगों को बिठाना पड़ेगा। अरे भाई साहब कोई प्रॉब्लम नहीं है, पानी के सप्लाई का क्या प्रॉब्लम है, बोरवेल बिठा लीजिए, बिल्कुल ज़मीन के नीचे पानी है। तो ऐसे में क्या कोई फैक्ट्री लगाएगा जहां पे आपको ज़मीन मिल रहा है लेकिन कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं मिल रहा है, सड़क तक वहां पर नहीं है। अगर कोई मजदूर वहां पे काम करेगा, कोई मैनेजर वहां पे काम करेगा, बच्चों के लिए स्कूल नहीं है, कुछ भी इंफ्रास्ट्रक्चर वहां पे सेटअप नहीं किया गया। आखिर में एक और स्टेट सरकार ने, राज्य सरकार ने उनको कहा आइए यहाँ पे फैक्ट्री बने बनाए हैं, बने बनाए फैक्ट्री है, आप यहाँ पर आ जाइए, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई पूरा है, पानी का सप्लाई है, और हम आपको थोड़ा सा लोन भी जीरो इंटरेस्ट पे देंगे। जीरो इंटरेस्ट लोन मतलब लगा लगभग आप देख लीजिए फ्री का पैसा है। तो वहाँ पे फैक्ट्री में काम शुरू हुआ। लेकिन आप देखिए वहाँ पे क्या होता था, मैंने आपको बताया इलेक्ट्रॉनिक्स की फैक्ट्री है, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई बिल्कुल स्टेबल होनी चाहिए। इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई शुरू होता था 90 वोल्ट पे, जाता था 290 वोल्ट पे। थोड़े दिनों बाद वहां पर जो खर्चा लगा वोल्टेज स्टेबलाइजर लगाने का, लार्ज इंडस्ट्रियल स्टेबलाइजर लगाने का, वो खर्चा जितना था उससे अच्छा वो दिल्ली में फैक्ट्री लगा लेते। अब आप देखिए कि कोई भी कारोबारी, कोई भी जिसको हम कॉर्पोरेट कहेंगे, वो कैसे ऐसे काम करेगा? अगर वो करेगा तो उसके जो खर्चे हैं वो सारे खर्चे मिलाकर ही वो बेचेगा ना। इसीलिए मेरा दोस्त जो खिलौने का काम करता है, जो खिलौने बेचता है, होलसेल ट्रेड करता है, वो उसने अपनी फैक्ट्री बंद कर दी क्योंकि वो चाइना के माल के साथ कंपीट नहीं कर सकता। किसी भी जगह पे, किसी भी देश में अगर इंडस्ट्रियलाइजेशन होना है, फैक्ट्री सेक्टर को बढ़ावा देना है, तो क्या-क्या चाहिए? इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, सप्लाई रेगुलर चाहिए, वोल्टेज पर चाहिए। ये नहीं कि दो घंटे आया उसी में आप काम कर लीजिए, नहीं, पानी का सप्लाई चाहिए, आपको सारे इनपुट्स का सप्लाई चाहिए, सस्ते में इनपुट का सप्लाई चाहिए, आपके फैक्ट्री के पास इनपुट बने ऐसा चाहिए, आ, आपको इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, रेल स्टेशन चाहिए जहां से आपका कार्गो आएगा, पोर्ट पास चाहिए अगर आपका कुछ भी सामान इंपोर्ट होता है या एक्सपोर्ट होता हो, आपको सस्ते में लोन चाहिए, आसानी से लोन चाहिए, और साथ में आपको ये भी चाहिए कि सरकार की, बाबू तंत्र की दखल अंदाजी जितना ज़रूरी है उतना ही हो। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि नहीं होना चाहिए, हाँ रेगुलेशन बहुत ज़रूरी है, लेकिन ये कोई इंस्पेक्टर आके कहे कहे कि आपका ये नलका ठीक से काम नहीं कर रहा है, दो दिन के लिए फैक्ट्री बंद, ये होता है, हमारे देश में होता रहा है। तो ये सब बंद हो तभी हमारे देश में भी या किसी भी देश में मैन्युफैक्चरिंग और फैक्ट्री सेक्टर बढ़ सकता है। अब आप देखिए कि चीन ने क्या किया है, यही बिल्कुल किया। 1979-80 से लेकर जब चीन ने अपना इंडस्ट्रियलाइजेशन को बढ़ावा दिया, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड किया, फैक्ट्री और मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा दिया, तो उन्होंने क्या किया, ये सब किया, इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया, flyover, road, power station, factories में सस्ते में इलेक्ट्रिसिटी पहुंचाना, पानी पहुंचाना, पोर्ट, एयरपोर्ट, ये सब तैयार किया। साथ में सस्ते में लोन दिया। अगर किसी कंपनी के पास पैसे नहीं है तो सरकार ने किसी अपने कंपनी से वहां पर जाकर शेयर खरीद लिया, वहां पे पैसे दिए। इसी तरीके से लगातार चाइना ने अपने जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, जहाँ पे चीज़ें बनते हैं, फैक्ट्रियों में, कारखानों में चीज़ें सस्ते करवाने की कोशिश की। साथ में जितने भी मजदूर हैं उनको ट्रेनिंग दी, ट्रेनिंग दिया, अच्छे अच्छे टेक्नोलॉजी का ट्रेनिंग दिया ताकि वो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी में काम कर सकते हैं। साथ में एक और चीज़ हुआ है कि चीन जैसे देशों ने, और ये अमेरिका हो, चीन हो, यूरोप हो, कोई भी देश हो, इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ टेक्नोलॉजी और रिसर्च एंड डेवलपमेंट में उन्होंने पैसे खर्च किए हैं, यानी कि शोध में पैसे खर्च किए हैं, उसको सब्सिडाइज किया है। और यही टेक्नोलॉजी जाकर फिर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में लगा है, यही टेक्नोलॉजी से चीज़ें सस्ते हुए हैं। तो क्या भारत ये कर रही है? जी नहीं, भारत ने कभी भी ऐसा नहीं किया है, इसलिए हम पिछड़ गए हैं। अगर मोदी जी सच में चाहते हैं कि भारत आत्मनिर्भर बने, सच में चाहते हैं कि Make in india बने, सब कुछ made in india बने, लोग देश में बने चीज़ें खरीदें, तो उनको सब्सिडी देना पड़ेगा, निवेश करना पड़ेगा, सस्ते में इनपुट देना पड़ेगा, सस्ते में इलेक्ट्रिसिटी देना पड़ेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना पड़ेगा और साथ में बाबू तंत्र को कम करना पड़ेगा। ये सब करना पड़ेगा। लेकिन हाँ, रेगुलेशन की ज़रूरत है, सरकारी निवेश की ज़रूरत है। ये देखना पड़ेगा दूसरे तरफ कि लोगों को नौकरी मिले, क्योंकि हाँ आप चीज़ें बनाइए लेकिन लोगों के पास पैसे ना हो तो वो खरीदेंगे कैसे? इसका पहला उपाय है कि लोगों के हाथ में पैसे डालिए, नौकरियां बढ़ाइए। कोई भी कारखाना, कोई भी कंपनी अगर नौकरियां बनाए तो उनको इंसेंटिव दीजिए। आप कहिए कि जितनी नौकरी आप ज़्यादा करेंगे आपका टैक्स उतना कम हो जाएगा, उतने सस्ते रेट पर आपको बिजली मिलेगी। और अगर आप नौकरी प्रॉमिस करके नहीं करेंगे तो आपका टैक्स दोगुना हो जाएगा। जहां जहां हो सकता है ऑटोमेशन को अलाउ ही मत कीजिए ताकि लोगों को नौकरी मिले। जहां जरूरी है वहां पर होगा ही। अगर आप बिना जरूरत के ऑटोमेशन करेंगे तो आपका टैक्स का रेट बढ़ जाएगा, आपको बिजली सप्लाई ज्यादा रेट पे देना पड़ेगा। ये सब करके एक तरफ आप नौकरी तैयार कर सकते हैं, नौकरियां बढ़ेंगी तो क्या होगा, लोगों के हाथ में पैसे आएंगे, वो चीजें खरीदेंगे और साथ में अगर फैक्ट्री सेक्टर को, कंपनियों को सब्सिडी दी जाएगी, सस्ते में सप्लाई किया जाएगा, बिजली, पानी और इनपुट भी आसानी से उनको मिलेगा, तो वो भी चीज़ें सस्ते में बेच पाएंगे। जिस तरीके से चीन में होता है, बाहर के देशों में भी बेच पाएंगे, एक्सपोर्ट भी कर पाएंगे। तभी ये हम आत्मनिर्भर हो पाएंगे, तभी हम कह सकेंगे कि चाइनीज चीज़ें हम बॉयकॉट करेंगे, हम नहीं खरीदेंगे। हाँ, और अगर ये नहीं होगा तो दो चीज़ होगा। एक, आप अपने ओप्पो या शाओमी के बने चीन में बने फ़ोन पर बैठकर सोशल मीडिया पर BoycottChineseProducts ट्वीट करेंगे, हैशटैग के साथ ट्रेंड करवाएंगे। दूसरा, आपके हाथ में पैसा ही नहीं आएगा तो आप कुछ भी सामान नहीं खरीद पाएंगे, चाइनीज सामान क्या। तो आज का एपिसोड यहीं तक। आत्मनिर्भर होने का यही तंत्र है, आत्मनिर्भर होना है, चीन के तरह बनना है, तो सरकार खर्चा बढ़ाइए और चीज़ें आसान कीजिए।